तर मॅचला सुरुवात होत आहे आणि पुन्हा एकदा कॉमेंट्री बॉक्समधून ऐकूयात बाबूशाह यांचं सुमधुर समालोचन.
तो चलिए चलेंगे, बड़ा मुकाबला देखिए यहाँ पर से अयूब शेख देखिए तैयार एक तरफ से, दोनों टीम देखिए सपना देखकर मैदान पर उतरे होंगे। ले जाएंगे ले जाएंगे ट्रॉफी उठाकर ले जाएंगे भाई, रह जाएंगे रह जाएंगे, दुनिया वाले देखते रह जाएंगे। और कौन लेकर जाएंगे ट्रॉफी उठाने के लिए, ये आने वाला वक्त समय बता देगा। और देवरुंग टीम देखिए बात करेंगे बात करेंगे पर प्रिंस से कासरवडवली टीम टॉस जीतकर बल्लेबाजी ली है और पहली गेंद के पर, इसे कहते हैं पहली नजर में भाई दिल नहीं चुराया दिल जलाया, छह रन। तो चलिए टोटल की बात करेंगे, टोटल देखिए छह रन अकाउंट देखिए, इसलिए टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी लिए थे और उसके बाद देखिए लीडिंग है देखिए यहां पर लेते हुए कैच ऑफ डे कह सकते हैं अजय सर, क्या कहना चाहोगे अजय सर इस कैच के लिए?
वाकई में बहुत ही बेहतरीन कैच था ये, इतना आसान नहीं था एक हाथ से कैच लपकना और तारीफ जितनी भी की जाए उतनी कम। लॉफ्टेड शॉट खेलने का प्रयास था लेकिन लीडिंग एज लगा था। और देखिए इस तरह की कैचेस बाबूशाह लिए नहीं जाते हैं, चिपक जाते हैं, ये कहा भी जाता है और वैसा ही कुछ नज़ारा था, लेकिन चिपक जाए या फिर कैच ले जाए फील्डर, फील्डर की तारीफ करनी होगी, गजब का कैच।
बहुत बढ़िया, देखिए बेनिफिट फायदा तो मिलेगा, यजमान टीम है और अयूब शेख देखिए नाखुश रहेंगे। बड़ा मैच क्या यहाँ पर विकेट दे गए या ट्रॉफी देकर चले गए, लेकिन आज अयूब शेख को भी छोड़ दिया जाए ना, बाकी बैटर ने भी उनके काम किए हैं, ये नहीं भूलना होगा। लेकिन देवरुंग टीम इनकी स्ट्रेंथ देखिए, पिछली दो मैच में हमने देखी गेंदबाजी और इस बार उन्हें देखिए बल्लेबाजी इनमें करना होगा, तो उससे मायना रखेगा कि आप कितनी रन के अंदर रोकते हो। यही बात कर रहा था कासरवडवली टीम के, देखिए आज अयूब नहीं आकाश भी रन जोड़े हैं, प्रसाद तो इतना रन नहीं जोड़े हैं, लेकिन पिछली मैच में कुछ प्रसाद बांटे थे।
और उसके बाद जो सुशांत आते हैं ना, कुछ आती सी बल्लेबाजी करते हैं, उनका विकेट बहुत बड़ा रहेगा है फिनिशर खास करके, जैसे कि इतना चांद रात में खूबसूरत लगता है और सुशांत का इनिंग है स्लो गोबर में बहुत बढ़िया। हाँ बोला शशि केनी साहब देखिए पच्चीस किलो मटन चिकन और पांच हजार के शशि दादा केनी देखिए इनके तरफ से। अगर देवरन टीम यहां से मुकाबला जीतती है तो क्या बात है भाई, दावत भी देखिए यहां पर आ चुका है। और यही तो यही तो बात का भाई, जब ग्रामीण का टीम रहती है ना, छोटे बड़े से लेकर बच्चे, फैमिली से लेकर हर कोई देखिए आपके दीवाने रहते हैं, टूट जाते हैं यहाँ पर। पच्चीस किलो चिकन के साथ पांच हजार शशि शशि दादा केनी देखिए इनकी तरफ से। और क्या देवरन टीम यहाँ पर वो काम कर पाएगी?
विकास केने पाचशे विकेट हॅट्रिकसाठी.
हैट्रिक विकेट के देखिए विकास के साहब पांच सौ रुपये देखिए कैश प्राइज है। टोटल की बात करेंगे, टोटल देखिए यहाँ से सात रन है। अयूब शेख का विकेट बहुत बड़ा रहा यहाँ पर से, क्योंकि पहली गेंद के ऊपर जिस तरह से हमला कर देते अजय सर, कितनी भी बड़ी टीम हो सामने, कितना भी बड़ा गेंदबाज हो, बिल्कुल मनोबल एकदम से टूट जाता है। उसे लगता है कि ये भाई हमला करने के लिए आया है, अटैक करने के लिए आया है, लेकिन हिम्मत नहीं हारे गेंदबाजों ने, अगली गेंद में जवाब दे दिया और बड़ा कमाल का कैच भी लिया गया। ओहो हो हो, क्या कमाल की गेंद देखिए, ऐसा लग रहा है जिस तरह के बारिश के समय में केला मुड़ जाता है ना, उसी तरह गेंद केले के जैसे मुड़ता हुआ अंदर की तरफ निकल गया और ओवर कंप्लीट कर दिया। और पहली गेंद के ऊपर छक्का और ओवर की बात करेंगे सात रन। अजय सर क्या कहना चाहोगे, कमाल की गेंदबाजी।
होल हार्टेड क्रिकेटर है सही मायनों में आकाश पाटिल सीनियर, और आकाश पाटिल जूनियर ने जो कैच लपका उसके बाद पूरी तरह से खेल बदलता नजर आया। पहली गेंद पर छक्का, आपने बिल्कुल सही कहा कि मनोबल टूट जाता है गेंदबाज का, लेकिन यहाँ पर हिम्मत नहीं आ रही। आकाश पाटिल सीनियर ने जिस तरह से उन्होंने गेंदबाजी की, उन्होंने अपने आप को बैक किया और कोई भी अतिरिक्त गेंद नहीं की, कोई खराब गेंद नहीं डाली, जिसके चलते उनको सफलता भी मिली और बहुत ही सफल ओवर, बहुत ही कामयाब ओवर, इकोनॉमिकल ओवर देखने को मिला।
आप बहुत बढ़िया अजय सर, सही आपने यहाँ पर, क्योंकि आप इन खिलाड़ियों टीम से नस नस से वाकिफ हो, इतने साल से आप अनुभव तजुर्बा इस इलाके में निश्चित रूप से मौका ही आपको नहीं मिलता यहाँ से बाहर निकलने के लिए। और शायद हम पिछले दो तीन साल से जुड़ रहे हैं। और जो क्रिकेट का देखिए बात करेंगे, आकाश देखिए उनका जिक्र हो गया, लेकिन अभी देखिए ललित देखिए पिछले मैच में इन्होंने भी कमाल की गेंदबाजी कर ली थी, चार रन खर्च किए थे, दो सफलता लिए थे, तभी मैन ऑफ the match बने थे। ये क्या रन आउट हुए या बचे, यहाँ पर देखते हैं। अपील तो बड़ा तेज स्क्वायर लेके अंपायर not out बता रहे हैं भाई यहाँ पर।
अंपायर ने देखिए यहाँ पर रन आउट दिए, यहाँ पर शायद बल्लेबाज सुरक्षित थे, बाल बाल बचे। अगर यहाँ पर रनआउट होते तो मैं कह सकता था बहुत बड़ा रनआउट है, देखने को मिल सकता था। तो दो हज़ार उन्नीस की वर्ल्ड कप में जो हमें रनआउट देखने को मिला था महेंद्र सिंह धोनी का, मार्टिन गुप्टिल पूरा फ्लॉप थे देखिए उस सीरीज में, लेकिन वो डायरेक्ट हिट महेंद्र सिंह धोनी का रनआउट ने हमारे हिंदुस्तान देशवासियों का दिल तोड़ दिया था और उस दिन का रात का डिनर कुछ लोगों ने छोड़ दिया था, क्योंकि आज लोग कहते हैं कि धोनी ने खाना छोड़ दिया, धोनी ने खेलना छोड़ दिया, हमने टीवी देखना छोड़ दिया। वही मार्टिन गुप्टिल है, ओवर थ्रो बेन स्टोक्स को मिला था वहां पर पंजा। तो चलिए बात करेंगे ललेश, देखिए यहाँ पर से कमाल की गेंदबाजी करते हुए ताकत देखिए स्टैंड। अगर ये टीम मैं कहूंगा चालीस के अंदर रोक लिए ना तो कह नहीं सकते कि मुकाबला जीत जाएंगे, क्योंकि KASARVADAVALI टीम ने भी गेंदबाजी दिखाई है भाई, लेकिन एक उम्मीद बड़ा बांध सकते हैं। और एक बार मौका, क्या इस मौके को छोड़ना चाहेंगे? ओहो, आज देवरन टीम बता रहे हैं भाई, बैंड भी बजेगा, बाजा भी बजेगा और हम ट्रॉफी की तरफ भी जाएंगे। आकाश देखिए पहली मैच में मैन ऑफ the match बने थे और इस मैच में देखिए यहाँ पर उसके बाद देखिए दो मुकाबला, उनका नाम नहीं रहा, लेकिन यही बात कर रहे थे सुशांत है बुम बुम। इस टीम का बात करेंगे ये बाहुबली। और ललेश देखिए भाई क्या काम कर रहा है ये बंदा भाई, मुझे तो लगता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अक्षर पटेल के जगह इन्हें क्यों नहीं लिया गया। कम से कम इंग्लैंड का तो ये एक विकेट लेकर आते थे, खाली हाथ नहीं आते थे। सुबह भी देखिए टेम्बोली टीम के साथ दो सफलता लेते। अजय सर मैं जुड़ा नहीं था उस मैच में, बिल्कुल सही आपने फरमाए। इतिहास बताना भी बहुत जरूरी है और ये बता रहे हैं आज इतिहास दिखाने नहीं इतिहास रचने आए हैं। फिर से एक बार मौका और ललेश को मिलता, जिस KASARVADAVALI टीम ने देखिए टॉस जीतकर बल्लेबाजी लेती है और उसके साथ देखिए बिग विकेट, ओहो चिंगो चिंगो सुशांत का विकेट भाई, और मैच में पकड़ बनाते हुए ठोक दीजिए।
के इस अंतिम मैच में प्रिंस इलेवन KASARVADAVALI की आंकड़ों का खेल है और काफी रोचक खेल है क्रिकेट का। बाबूशाह लगातार ओवर नंबर दो में गेंदबाजी कर रहे देवरुंग टीम के लिए ललेश, और दो दो विकेट्स उन्होंने चटकाए हर मैच में। इस मैच में शायद ज्यादा भी चटका सकते हैं, अभी भी कुछ गेंदें शेष है और क्या कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, हैट्रिक का मौका भी है उनके पास। और एक और आंकड़ों का रोचक खेल मैं आपको बताना चाहूंगा, पिछले दिन दो दिन के जो अंतिम मैच हुए हैं दोनों में पहले BATTING करने वालों टीमों ने तैंतीस तैंतीस रन बनाए हैं चार ओवर में और वो टीमें जीती भी है। आज क्या फिर से वही आंकड़ा देखने को मिलेगा?
ललेश देखिए यहाँ पर बहुत बढ़िया काम तो कमाल का किए हैं और फील्डर देखिए फील्डिंग भी बहुत बढ़िया। देखिए दो हज़ार सात की वर्ल्ड कप जब महेंद्र सिंह धोनी गए थे, लगा नहीं था कि ये टीम चैंपियन बनकर आई थी, लेकिन तभी युवराज सिंह जैसे, सुरेश रैना जैसे फील्डर थे और उसी तरह के देखिए फील्डिंग भी बड़ा कमाल कर रहा है यहाँ पर। और ललेश देखिए बहुत बड़े कमाल के काम करते हुए। और बिल्कुल बात करेंगे यहाँ पर से अजय सर, और जिस तरह के देखिए हमला किए थे अयूब, उसके बाद देखिए जिस तरह से विकेट हासिल किए थे, इसलिए तो कहते हैं ना डर से बड़ा कोई वायरस नहीं और हिम्मत से बड़ा कोई वैक्सीन नहीं। और हिम्मत दिखाए थे और वो हिम्मत ललेश भी दिखाते हुए। आज कहा जा रहा है कोविड का चौथा लहर आ रहा है, लेकिन आज बच्चे बच्चे कह रहे हैं कि बकवास, क्योंकि डर समाप्त हो चुका है। अगर कोविड में मौत के आंकड़ा जो छुई थी ना सेशन वन टू, यानी वहां पर डर से ज्यादा। और यहाँ पर देखिए दो ओवर का खेल समाप्त, दो ओवर के समाप्ति के साथ टीम का स्कोर नौ रन, लेकिन देवरंग टीम ने देखिए डर को बिल्कुल हटा दिया है। और इसलिए तो कहा भाई डर से बड़ा कोई वायरस नहीं, हिम्मत से बड़ा कोई वैक्सीन नहीं। अभी ये डर हटाना होगा KASARVADAVALI टीम को अंतिम बारह गेंद के पर। अगर आप आखिरी बारह गेंद के पर रन नहीं फिर बनाते हो तो फिर मुश्किल हो जाएगा, पच्चीस तीस आपको आसान नहीं रहेगा यहाँ पर। और क्या कसी हुई गेंदबाजी। अजय सर, क्या लगता है आपको अंतिम बारह गेंद में कितना रन आना चाहिए?
देखिए कम से कम मेरे ख्याल से बीस पच्चीस रन और जोड़ने का प्रयास करना होगा। कम से कम पच्चीस रन यदि आते हैं तो ज़रूर थर्टी प्लस टारगेट वो दे सकते हैं। और यहाँ पर हमने देखा है कई सालों से यहाँ पर टूर्नामेंट हो रहे हैं, खासतौर पर दिन के अंतिम जो मैचेस होते हैं उसमें इतना आसान नहीं होता है रन चेज करना। सूर्यास्त का समय जब नज़दीक आ जाता है तो गेंदबाजों के लिए और ज़्यादा सहायता भी रहती है इस विकेट में और कंडीशंस भी सूट करती है गेंदबाजों को। नेवर लेकर विजय केने, थोड़ी सी खिंची हुई लेन पर रखी हुई गेंद थी, गेंद को खेल दिया है डीप मिड विकेट पर सिंगल के लिए।
हाँ, तो चलिए बात करें टीम का स्कोर देखिए सिंगल के साथ पहुंच गया जाकर दस रन, दस रन देखिए यहाँ पर बहुत बढ़िया गेंदबाजी, लाजवाब। देखिए रन आना बहुत जरूरी है। सुशांत का विकेट गिरा और सबसे देखिए आखिरी में उम्मीद किया गया था। और अजीत सर एक बात मैं अभी जिक्र करूंगा, हमने पिछली मैच में जो बात जिक्र चर्चा किए थे आज शायद साथ में कमेंट्री करने का तो मौका मिला, लेकिन बातचीत करने के साथ साथ इतना कम मौका मिला। यही देखिए भाई यहाँ पर छक्का आता हुआ, क्योंकि बहुत जरूरत था, जिसे कहते ना मुर्दे पे जान आना, और इस मैच में जान आता हुआ। और ये छक्का देखिए कौन से बैटर के यहाँ पर बल्ले से निकलता हुआ, प्रसाद भाई यहाँ पर ये प्रसाद बांटने की कोशिश कर रहे हैं और छक्के के साथ टीम का स्कोर सोलह। अजीत सर, हमने जिक्र की थी पिछले मैच में कि KASARVADAVALI टीम अभी तक दो मैच अच्छी खेल रही है, इसके मतलब ये नहीं कि आखिरी मैच भी अच्छी खेलने वाली है, हो सकता है कमजोर साबित हो सकता है। और देवरंग टीम और उसके साथ साथ देखिए कामन टीम भी खेले थे, तभी भी हमने जिक्र किए कि अभी भलाई देखिए फंसे हुए, अगर मुकाबला जीत गए तो अगले मुकाबले में और आक्रामक हो सकते हैं, और वही देखिए चीजें देखने को मिला। इसलिए क्रिकेट में भविष्यवाणी करना बहुत मुश्किल हो जाता है भाई। और ये चलिए भाई, क्या विकेट को छोया, बल्ला लिया भाई, बाल बाल बच गए। और गेंदबाज एक समय देखिए थोड़ा खुशियों के माहौल आ चुके थे उनकी तरफ, क्या विकेट को छोकर गया या कैच लिया गया। तो चलिए प्रसाद तो यही चाहेंगे भाई, रन जितना चाहे जोड़ लेंगे, लेकिन टीम का स्कोर देखिए सोलह रन, तीस के अंदर रोक लिए तो मैं कहूंगा फिर गेंदबाजों ने अपनी काम कर दिए, काम नहीं कर दिए, आपको ट्रॉफी दिला दिए कहीं ना कहीं, लेकिन ट्रॉफी पकड़ना आपके हाथों में रहेगी बल्लेबाजी करते समय, सही तरह से आप पकड़ रहे या छोड़ रहे हो। ये देखिए भाई बहुत बढ़िया गेंद को घुमा रहे हैं, उंगलियों का देखिए इस्तेमाल कर रहे हैं, और इसलिए देखिए बैटर को लगता है कि गेंद तेज आने वाला है और बल्ला जल्दी आ जाता है, और कहीं ना कहीं जब गेंद रुक कर फंस कर आती है देवरंग टीम देखिए आज ऐसा नहीं, उनके गेंदबाजी में बहुत प्रभावित किए है। और KASARVADAVALI team मैंने यही बात कहा कि ये टीम के पास भी गेंदबाजी अच्छी है, अगर उससे पहले आपको एक अच्छा टोटल सेट करना बहुत जरूरी है। अगर ये पैंतीस तक भी पहुंच गए ना तो कमर कस लेंगे भाई, लेकिन तीस के अंदर रोक लिए तो फिर आसान नहीं रहेगा भाई। शाम का समय है, शाम की हवा, शाम की वातावरण से बहुत कुछ बदलता है। तो शाम का मैच भी देखिए ये इतिहास गवाह है, बहुत अहम रहता है। और टोटल की बात करेंगे, टोटल देखिए सत्रह, सत्रह का क्या फिर से बनेगा खतरा, कौन भूल सकता है दो हज़ार उन्नीस जब कोविड का पहला मरीज चीन में आया था सत्रह नवंबर, और उसके बाद पूरी दुनिया में छा गया था। और ये देखिए सत्रह का खतरा को टाला यहां पर छक्के के साथ, बड़ा हिट है, एक के फोर्टी सेवन और इस बार देखिए छक्का लगा किसके हाथों से जाके।
में देखिए रन खर्चे किए, भलाई दो छक्के खाई इस ओवर में, चौदह रन खर्चे हुआ, थोड़ा सा लंबा ओवर को बनाए, लेकिन उसके बाद देखिए टीम का स्कोर तेईस रन। अयूब शेख देखिए कुछ बल्ला लेकर आए हैं और कुछ मैचेस भी मेरे हिसाब से फॉरवर्ड करके जाएंगे, देकर जाएंगे अंतिम छह गेंद में कितना रन आपको जोड़ना है। लेकिन देवरुंग टीम को देखिए अगर मुकाबला जीतना है तो फिर वही काम करना होगा जो पहला दो ओवर में किए। दिल है नरम और खून में गर्मी है भारी, और पहले दो ओवर गेंदबाजी भी हुआ लय भारी। और देखते हैं अंतिम छह गेंद, उसके बाद बल्लेबाजों ने देखिए थोड़ा कांटा बदला है। एक छक्का देखिए प्रसाद ने दागा, दूसरा छक्का देखिए मोनिश ने दागा। हमारे साथ देखिए स्कोरर जगदीश, देखिए स्कोरर यज्ञेश, देखिए हेयर स्टाइलिंग के भाई देखिए ये भी पसीना छुटा दिए होंगे, कोई बात नहीं। फीफा वर्ल्ड कप देखिए फुटबॉल से देखिए ये जो हेयर के लुक है ना, ये फुटबॉल से आया उभर कर। हितेश गेंदबाजी के लिए देखिए आखिरी छह गेंद विकेट के जड़ में रखना चाहेंगे भाई। ताश का जोकर, बुमराह का यॉर्कर, लेकिन यहाँ से देखते हैं रन आउट का मौका है और थ्रो देखिए थोड़ा बेहतर नहीं हुआ, दूसरा रन कंप्लीट होता हुआ दो रनों के साथ टीम का स्कोर जाकर पहुंचा पच्चीस रन। देखते हैं ओवर को क्या लंबा बनाएंगे यहाँ पर से। बात करेंगे प्रिंस इलेवन KASARVADAVALI टीम के देखिए समर्थक दर्शक जो टीवी पर जुड़े हैं उम्मीद रखे होंगे कि मेरे करण अर्जुन आएंगे, और अभी तक तो आए हैं भाई, एक एक छक्का दागे हैं, लेकिन गेंदबाजी भी देखिए उतनी तूफानी हो रही है। ये पांच गेंद बहुत अहम रखेगा। आप जिस तरह से अभी तक मैच मुट्ठी में रखे हैं, क्या ये मुट्ठी से मैच निकलेगा? ओ इससे मौत मारूंगा।
ये तो हम बता रहे हैं उनकी परफॉर्मेंस देखकर, लेकिन कभी कभी कहते ना जिंदगी में एक एक छोटी भी गलती हो गई ना, एक छोटा सा चीज जब बड़ी सी जहाज को डुबा सकता है, फिर आपने बल्लेबाजी में वही गलती कर दी जो कासरवडवली टीम किया है, दिक्कत बन जाएगा। रन देखिए बनाने के लिए कितना मेहनत कर रहे हैं फील्डर्स हैं, गेंद के नीचे एक रन लिए, दूसरे के लिए देखिए पर जाना चाहते हैं। एफर्ट देखिए कमाल की, लाजवाब फील्डिंग देखिए। इसे कहते हैं मौत का फिक्रे करते नहीं है, शेर हैं घास चरते नहीं है भाई। और बेनिफिट फायदा देखिए, अयूब शेख पहली गेंद के बाद छक्का दागे और बताइए भाई मैं तुझको भगा ले जाऊंगा तेरे घर से। और उसके बाद देखिए आकाश ने जवाब दिया, हमारे अंगने में तुम्हारा क्या काम है, इलाका भी हमारा है, धमाका भी देना चाहेंगे। यही चीज तो देखने को मिल रहा है, लेकिन क्रिकेट अनिश्चितताओं से भरा हुआ खेल है। ओहो
और मोनिश ने भी बता दिया है बाबूशाह कि KASARVADAVALI टीम भी यहाँ पर नानकर दर्शन के लिए नहीं आए हैं, वो भी जीतने के लिए आए हैं, वो भी ट्रॉफी के लिए आए हैं।
हाँ बिल्कुल, इसलिए तो मैंने कहा गेंद कहाँ गया मुन्ना, तो गेंद गया कासरवडवली मैसेज देने के लिए। हम जिंदा हैं भाई, मैच में बने हैं, हार माने नहीं है भाई, ये टीम जिद्दी टीम है। यही तो बताया, इलाका तेरा हो लेकिन धमाका ये करने में। फिर से एक बार देखिए सटम पुल खींचकर लाना चाहते थे, ओहो चिड़िया डूब सकती है, कभी भी बदल सकती है। ये ग्रामीण मैच है गुरु, मैच का रिजल्ट कभी भी बदल सकती है। टीवी मत ऑफ करना और मोबाइल में डाटा बढ़ा देना। क्या कहना चाहोगे अजय सर?
जबरदस्त वापसी यहाँ पर गेंदबाज हितेश द्वारा। स्लो ऑफ कटर किया उन्होंने और उसमें फंसाया बैट्समैन मोनिश को। रन संख्या बत्तीस, पांच विकेटों के नुकसान पर। एक गेंद अब पारी में शेष है। जबरदस्त संघर्ष देखने को मिला है, अच्छी नोकझोंक है, अच्छी तूतू मई देखने को मिल रही है। जबरदस्त घमासान, जिस तरह का मैच हमें अपेक्षित था वही तरीके से ये मैच आगे बढ़ता हुआ। देखिए कितनी स्लोअर गेंद थी, ऑफ कटर, काफी घूमी भी थी गेंद और अपने जाल में आखिरकार फंसाया। अच्छा कैच वहां पर डीप में हरीश द्वारा।
तो चलिए बात करेंगे देवरंग टीम। देखिए भलाई देखिए मुकाबला कौन जीते आ रही है ये तो नहीं कह सकते, लेकिन दिल जीता अपने गेंदबाजी से। और इतनी सामने ताकतवर टीम के सामने जब आप देखिए कमबैक करने की कोशिश कर रहे हो कुछ मैचेस से हारने के बाद है, और बहुत बढ़िया देखिए यहाँ पर ओवर की आखिरी गेंद रहेगा और ये गेंद देखिए मैच का एक अच्छी टोटल पहुंच पाएंगे या ओ फुल लेंथ का गेंद था, गेंद यहाँ पर फायदा नहीं ले सके। एफर्ट देखिए अमिताभ बच्चन का हाइट और दिया बढ़िया फाइट। और ये देखिए बहुत तीन रन है, चौथे के लिए रन आउट। अंपायर कितनी?
साहिल ने खेला था, पांचवे पांचवे वाला रनआउट साहिल ने मारा,
चलिए जो भी है सटीक बताइए, नहीं तो हम यूट्यूब में जुड़ जाएंगे भाई।
साहिल ने खेला था,
साहिल ने स्ट्राइक किए थे भाई,
चार रन आए, चार रन बाकी है,
चार कंप्लीट हुआ क्या? तो देखते हैं यहाँ पर
ये तीसरा था और अब चौथा,
चौथा भी हुआ।
पांचवे पे
तो चलिए चार रन आया है यहाँ पर, रिप्ले भी देखा गया।
अंपायर से पूछो, अंपायर कंफर्मेशन।
चलिए अंपायर भी थोड़ा कंफर्म मुझे और एक बार थोड़ा रिप्ले में देखिए। तीसरे अंपायर बाला सर, चलिए एक बार देख लेंगे। यहाँ पर तो वही चार रन दिखाई दिया। हाँ देखिए बैटर ने यहाँ पर साहिल ने खेले,
चार
तो चलिए चार रन आया यहाँ पर से। देखो देखो साहिल उधर है ना, हाँ चार रन कंप्लीट हुआ, साहिल इधर आया, हाँ
सदोतीस लावीन ना.
उधर रुका था क्या?
तो भी चार रन कंप्लीट ही हुआ।
हाँ तो चलिए पांचवा के लिए रन आउट हुए यहाँ पर और चार रन जुड़ने के साथ हम बात कर रहे थे अजय सर कहीं पैंतीस तक भी पहुंच गए और छत्तीस तक पहुंच गए हैं और जीत के लिए सैंतीस की जरूरत है। कहते हैं ना भैंस ने अगर जियो का सिम खाया तो ये मत सोचिए अनलिमिटेड दूध देगी, हो सकता है गोबरी भी दे सकती है। भला यहाँ पर टारगेट छोटा है लेकिन देखिए T shirt red signal Ayub Sheikh पूरी टीम में देखिएगा जज्बा मनोबल आ चुका है, लेकिन देवरंग टीम को यह मुकाबला जीतना है तो वही हिम्मत वही जज्बा दिखाना होगा। सैंतीस सेकेंड इनिंग्स हमेशा कहा जाता है। अजय सर आपने जिक्र किया पिछला दो दिन तैंतीस का टारगेट भी यहाँ पर मुश्किल हुआ, चेसिंग करना डिफेंस किया गया था, लेकिन यहाँ पर देखिए सैंतीस बनाना होगा। लेकिन आवाज होगी देखिए क्या ठंडा ठंडा कूल कूल जैसे यहाँ पर एक मीठी आवाज अजय घरत सर आपके साथ जुड़ेंगे। और बिल्कुल आज के टर्न मेरा यहाँ से समाप्त होता हुआ और इस टूर्नामेंट में ऋतिक दादा बहुत बहुत आपका शुक्रिया, फिर से फाइनल डे जुड़ेंगे और कल का दिन निश्चित रूप से आ, बाकी के देखिए यहाँ पर से कमेंटेटर हर कमेंटेटर यहाँ पर जुड़ते जा रहे हैं। अजय सर शायद कल आपके भी आवाज नहीं गूंजेगा और टूर्नामेंट के आखिरी दिन फिर से आपके साथ जुड़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया बाबू शाह। तो ये है समीकरण इस मैच में, चौबीस गेंदों में सैंतीस रन्स बनाने हैं टॉप फाइव में पहुंचने के लिए जय हिंद देवरुंग को। कमाल की वापसी रही है इस मैच में प्रिंस इलेवन KASARVADAVALI की। पहले दो ओवर में सिर्फ नौ रन बने थे और तीन महत्वपूर्ण खिलाड़ी भी आउट हुए, हुए थे। उसमें अयूब शेख का महत्वपूर्ण विकेट भी गिरा था, आकाश भी जल्दी आउट हुए थे, लेकिन अंतिम दो ओवर्स में गजब की बल्लेबाजी देखने को मिली।
सुशांत ने हालांकि इस मैच में निराश किया, लेकिन प्रसाद और मोनिश ने अच्छे शॉट्स लगाए, जिसके चलते छत्तीस रनों तक पहुंची है प्रिंस इलेवन KASARVADAVALI। सैंतीस रनों का लक्ष्य लेकर दोनों भी प्रारंभिक बल्लेबाज क्रीज पर पहुंचे हैं देवरुंग टीम की ओर से। विजय केने और बलवंत दलवी, एक स्थापित सलामी जोड़ी, दो अनुभवी खिलाड़ी टॉप ऑफ the order. और पहला ओवर लेकर अनुभवी गेंदबाज बायत के लखन जाधव तैयार होते हुए, टीम के कप्तान भी है, बहुत ही शातिर गेंदबाज। पावर प्ले का ओवर, उनके कंधों पर यह जिम्मेदारी। आवश्यक रन रेट नौ दशमलव दो पांच रन प्रति ओवर का है। और जिस तरह का इतिहास रहा है इस टूर्नामेंट का, खासतौर पर पिछले दो दिन हम यदि बात करें तो थर्टी प्लस टोटल चेज नहीं हुए हैं, लेकिन क्या आज इतिहास बदलेगा, क्या आज एक नया इतिहास रचेगी यहाँ पर जय हिंद देवरुंग टीम, ये देखने वाली बात है। विजय के पास स्ट्राइक, पारी की पहली गेंद लेकर Lakhan, left arm over the wicket. पहली गेंद ओवर पिच ड्राइव किया है, लेकिन सीधे फील्डर के पास मिड ऑफ पर, यहां पर सटीक निशाना अयूब शेख का। बहुत ज्यादा जोखिम उठाया गया था और कुछ इस तरह से हमने देखा था। आई एकवीरा नांदकर टीम की भी शुरुआत हुई थी परसों, जब चौंतीस रनों का पीछा करने के लिए उनके बल्लेबाज आए थे मैदान पर और पहली गेंद पर ऋतिक रन आउट हुए थे, जिन्होंने पहले दो मैचेस में अच्छी BATTING की थी। आज विजय केने ने BATTING अच्छी की पहले दो मुकाबलों में, लेकिन इस महत्वपूर्ण मैच में जल्दबाजी का शिकार बने हैं। उन्होंने तो गिव अप कर ही दिया था, उनको पता था कि यहाँ पर डायरेक्ट हिट लगा तो काम तमाम, और यदि किस्मत का सहारा मिला तो मैं बच पाऊंगा, लेकिन किस्मत का सहारा नहीं मिल पाया और गोल्डन डक पर रन आउट होकर पेवेलियन में लौटे हैं विजय केने। बहुत ही सनसनीखेज शुरुआत इस पारी की, बहुत बड़ा झटका लगा है जय हिंद देवरुंग टीम को। नए बैट्समैन हरीश आए हैं, मेरे ख्याल से हरीश पहले दो मैचेस में टीम में नहीं थे, तो बल्लेबाजी को जरूर और मजबूत किया गया है इस मैच में, और ये सही सोच भी है क्योंकि रनों का पीछा करना है। देवरुंग टीम यहाँ की परिस्थितियों से अच्छी तरह से वाकिफ है, उनको पता है कि यहाँ पर शाम के सत्र में BATTING करना उतना आसान नहीं रहता है। हालांकि कंडीशंस को यदि हम देखें, रोशनी ज़रूर थोड़ी कम होती जा रही है, लेकिन अभी भी हवाएं बह रही है। आमतौर पर साढ़े पाँच बजे के बाद हवाएं बंद हो जाती है, लेकिन पिछले दो तीन दिनों से ज़रूर इस तरह का वातावरण रहा है। अगली गेंद left arm over the wicket, सामना करेंगे बलवंत। ओवर पिच है, लॉफ्टेड शॉट, इस बार गजब की टाइमिंग, बिल्कुल गैप में खेल दिया है चार रनों के लिए। देवरुंग के दर्शक शोर मचाते हुए, काफी खुश होते हुए जबरदस्त प्रहार किया है बलवंत ने। बॉटम हैंड का अच्छा इस्तेमाल, ये जरूर कमजोर गेंद थी।
सही वक्त पर बल्ला नीचे लाते हुए ऑन साइड में उठाकर खेला। डिप मिड विकेट पर खिलाड़ी मौजूद जरूर है, लेकिन उस फील्डर के दाहिनी तरफ से गेंद को निकालने में कामयाब रहे बलवंत। चौके से उन्होंने अपना और अपनी टीम का खाता खोला है। पहला ओवर जानते हैं बलवंत की इस ओवर में दो तीन बड़े शॉट्स आएंगे तो आने वाले ओवर्स में काम आसान हो सकता है। और वैसे भी पावर प्ले चल रहा है, पावर प्ले में तेज गति से रन बनाना थोड़ा सा आसान जरूर रहता है। और अब दबाव गेंदबाज पर, इस बार बाहर की तरफ लेकर जाने का प्रयास था, लेकिन दिशाहीन गेंद ऑफ स्टंप के बहुत ज्यादा बाहर कर बैठे। वाइड का इशारा अंपायर द्वारा। स्कोर आगे बढ़ता हुआ पांच रन एक विकेट के नुकसान पर। ऑफ साइड में फील्डर्स की दीवार नजर आ रही है बलवंत के लिए, सर्कल के अंदर खासतौर पर। शॉर्ट थर्ड मैन गली में एक खिलाड़ी है, पॉइंट पर एक फील्डर है, कवर्स में एक फील्डर, एक मिड ऑफ रखा गया है। ऑन साइड में दो खिलाड़ी सर्कल के अंदर और दो बाउंड्रीज बाउंड्री पर। क्लीन बॉल की तेज तर्रार यॉर्कर थी, थोड़ा सा रूम बनाकर ड्राइव करना चाहते थे बलवंत, लेकिन गलत लाइन पर खेल बैठे और बलवंत का काम भी हुआ तमाम। शुरुआत काफी अच्छी की थी अपने पारी की, चौका लगाकर बलवंत ने, लेकिन जबरदस्त पलटवार करते हुए लखन जादव। इस ओवर की ये सबसे तेज गेंद थी मेरे ख्याल से, और क्या सटीक यॉर्कर देखने को मिली। आइए देखते हैं रिप्ले में। बलवंत ने रूम बनाया था लेकिन गलत लाइन पर बल्ला चला बैठे और रफ्तार में भी बीट हुए हैं। गेंद थोड़ी पहले निकल गई है, बल्ला थोड़ा देरी से उनका आता हुआ। लाजवाब गेंदबाजी। दूसरे विकेट का पतन, स्कोर केवल पांच रन। इस तरह की शुरुआत हालांकि अपेक्षित तो नहीं थी देवरुंग के समर्थकों को, क्योंकि दोनों सलामी बल्लेबाजों ने अच्छा प्रदर्शन किया हुआ है इस टूर्नामेंट में। आज बहुत दिनों बाद विनिंग फार्मूला एक बार फिर से मिला है जय हिंद देवरुंग को। जिस तरह का प्रदर्शन उन्होंने पहले दो मैचेस में किया है इस सीजन में, हालांकि उतना अच्छा प्रदर्शन टीम का रहा नहीं, लेकिन आज जरूर अच्छा खेल पेश किया है। लेकिन अब एक बार फिर से टीम थोड़ी सी संकट में फंसती हुई। नए बैट्समैन क्रीज पर पहुंचे हैं हितेश, और हितेश ने भी जरूर प्रभावित किया है अपने खेल से। गेंदबाजी भी उनकी अच्छी रही है और मिडिल ऑर्डर में लगातार अब BATTING करते हुए अंपायर से गार्ड लेते हुए दाहिने हाथ के बल्लेबाज हितेश, उनके लिए ऑन साइड में चार फील्डर्स, ऑफ साइड में पांच। ड्राइव किया है लेकिन बल्ले के बाहरी हिस्से पर गेंद लगी है। पॉइंट के खिलाड़ी तेजी से गेंद पर आए थे, लेकिन अच्छी दौड़ विकेटों के बीच में एक रन यहां पर पूरा करते हुए बैट्समैन सिंगल के साथ खाता खोलते हुए हितेश। टीम का स्कोर अब छह रन दो विकेटों के नुकसान पर। यहां से और इकतीस रनों की आवश्यकता है फैबुलस फाइव में पहुंचने के लिए पद्मावती चषक दो हज़ार तेईस में जय हिंद देवरुंग को। अभी तक तीन टीमें फैबुलस फाइव में पहुंच चुकी है, अंतिम पांच में पहुंच चुकी है। वीर तानाजी दापोडे सबसे पहली टीम बनी, उसके बाद वकी स्पोर्ट्स महापोली और तीसरी टीम साइश खारबाव।
चौथी टीम आज पता चलेगा। बढ़िया शॉट, ये ट्रेडमार्क शॉट है हरीश का। गेंद जा रही है डीप बैकवर्ड पॉइंट, सीमा रेखा के बाहर, नहीं रोक पाए फील्डर वहां पर, चार रन मिलेंगे। रिवर्स स्ट्रोक खेलने में माहिर है ये बल्लेबाज और आते ही अपने हाथ खोले हैं हरीश ने। गेंद बाहर की तरफ निकलती है बायात के बैट्समैन की, उसको देखते हुए ये सही स्ट्रोक भी, पॉइंट पर खिलाड़ी मौजूद थे लेकिन पॉइंट फील्डर के बाई तरफ से गेंद को निकालने में कामयाब रहे। टाइमिंग अच्छी थी, आउटफील्ड बहुत बढ़िया है यहाँ पर नानकर में। चार रन मिले। चौके की मदद से टीम का स्कोर दोहरे अंकों में प्रवेश करता हुआ दस रन दो विकेटों के नुकसान पर। जो आवश्यक रन रेट है नौ के थोड़ा सा ऊपर का, उसके अनुसार जरूर शुरुआत की है बल्लेबाजों ने। हालांकि दो खिलाड़ी आउट भी हुए हैं और इस बार अंदर की तरफ लाने का प्रयास था, थोड़ी नीचे रहती हुई गेंद शरीर से जाकर टकराई। तेज सिंगल यहाँ पर चुराने में कामयाब, ओवर थ्रो लेकिन बैकअप करने के लिए खिलाड़ी मौजूद। लेग बाइस का इशारा करते हुए अंपायर देसाई और इसके साथ ही पहले ओवर का खेल समाप्त होता हुआ जय हिंद देवरुंग टीम का स्कोर है ग्यारह रन दो विकेटों के नुकसान पर। बचे हुए तीन ओवर्स में छब्बीस रनों की आवश्यकता है। मैच बेहद रोमांचक स्थिति में नजर आ रहा है और आने वाले तीन ओवर्स भी काफी रोमांचक हो सकते हैं। KASARVADAVALI टीम के कैप्टन से रिक्वेस्ट है कि ज्यादा समय बर्बाद ना करे, खिलाड़ियों से रिक्वेस्ट है कि ज्यादा देर के लिए टीम मीटिंग ना ले और खेल को जारी रखे। अयूब शेख नया ओवर लेकर तैयार होते हुए, पिछले मैच में बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी अयूब ने, सिर्फ चार रन खर्च किए थे अपने ओवर में और इस मैच में भी चाहेंगे अयूब कि कम से कम रन खर्च किए जाए और हो सके तो एक आध विकेट्स भी यहाँ पर चटकाए जाए। हरीश पाटिल और हितेश की जोड़ी इस समय क्रीज पर, चार पर BATTING करते हुए हरीश, हितेश खेल रहे एक पर। बल्लेबाजी में अयूब ने शुरुआत धमाकेदार अंदाज में की थी, पहली गेंद पर छक्का लगाया था लेकिन दूसरी गेंद पर कैच आउट हुए थे शॉर्ट फाइनल की दिशा में और कमाल का कैच आकाश जूनियर ने लपका था। लंबे ऊंचे कद के हरफन मौला खिलाड़ी अयूब, अयूब चले दाहिने हाथ से over the wicket, switch hit किया, गेंद हवा में है, स्ट्रोक फंस गया है, आसान सा कैच शॉर्ट थर्ड मैन पर, विकेट झटक लिया है पहली गेंद पर अयूब शेख ने। हरीश आउट। रिवर्स स्ट्रोक की यही तो खास बात है, लगा तो आबाद नहीं तो बर्बाद, और यहाँ पर अपना विकेट बर्बाद करके चले गए हैं पेविलियन की तरफ। पेविलियन की तरफ लौटते हुए हरीश मात्र चार रन बनाए। रिवर्स स्ट्रोक ने उनको चौका दिलाया था पिछले ओवर में, लेकिन बार बार वही स्ट्रोक खेलने का जब आप प्रयास करते हो तो निश्चित रूप से गेंदबाज के लिए भी आपका विकेट छटकाना थोड़ा आसान हो जाता है। यहाँ पर संयम की परीक्षा थी क्योंकि रिक्वायर्ड रेट कहीं ना कहीं बल्लेबाजों के कंट्रोल में नजर आ रहा है, लेकिन ज्यादा जल्दबाजी करते हुए बल्लेबाज विजय के ने पहली गेंद पर रन आउट हुए, उसके बाद बलवंत को क्लीन बोल्ड किया, वो तो लाजवाब गेंद थी।
सटीक यॉर्कर लखन जादव की, जिस पर क्लीन बोल्ड आउट हुए बलवंत। लेकिन यहाँ पर ये जो स्ट्रोक है, उल जुलुल स्ट्रोक खेलते हुए अपना विकेट फेंक दिया है हरीश ने। आसान सा कैच शॉर्ट थर्ड मैन की दिशा में। नए बैट्समैन आए हैं ललेश। फुलर लेंथ गेंद खोद कर निकालना पड़ा है, गेंद जा रही है wide off mid wicket. Deep में से खिलाड़ी आते हुए हल्का सा फंबल जरूर हुआ है। बल्लेबाज चाहते थे कि इसका फायदा उठाया जाए, लेकिन आखिरकार अपना इरादा त्यागना पड़ा है दोनों बल्लेबाजों को। एक अच्छे पार्टनरशिप की आवश्यकता है इस मैच को जीतने के लिए जय हिंद देवरुंग टीम को। समीकरण यहां से हम देखें तो पच्चीस रनों की आवश्यकता है, सोलह गेंदों का खेल अभी भी बचा हुआ है। लेकिन शाम का सत्र है और कंडीशंस कहीं ना कहीं बॉलर्स के लिए अनुकूल होती जाती है। बाउंस और थोड़ा कम हो जाता है इस विकेट में जैसे जैसे शाम ढलती जाती है। अयूब शेख हालांकि लंबे ऊंचे कद के गेंदबाज जरूर है। बढ़िया शॉट, रचनात्मक स्ट्रोक हितेश के बल्ले से, चार रन मिलेंगे। बहुत ही खूबसूरती के साथ खेला हुआ स्ट्रोक, इम्प्रोवाइजेशन दिखाते हुए हितेश। शायद अयूब को इस बात की कल्पना नहीं थी, इस बात का एहसास उनको नहीं था कि बल्लेबाज इस तरह से स्कूप करेंगे या फिर रैंप शॉट खेलेंगे। ऑफ स्टंप के थोड़ा बाहर निकल आए थे, फुलर लेंथ की गेंद थी, लो फुल टॉस बन रही थी और केवल दिशा दिखाने का काम किया। फाइन लेग का खिलाड़ी सर्कल के अंदर था, थोड़ा फाइन खड़ा था, उसका फायदा उठाया है यहाँ पर। अच्छी टाइमिंग के साथ खेला हुआ स्ट्रोक, गेंदबाज की गति का इस्तेमाल करते हुए हितेश, शानदार बल्लेबाजी। चार रनों से स्कोर आगे बढ़ता हुआ सोलह रन तीन विकेटों के नुकसान पर। काफी सारी रणनीतियां बनाई जाती है क्रिकेट के खेल में खिलाड़ियों द्वारा, लेकिन प्लान बनाना और उस प्लान के अनुसार खेल पेश करना दोनों अलग चीजें होती है। अयूब एक बार फिर से right arm over the wicket, इस बार रिवर्स खेल दिया है, एक और बेहतरीन स्ट्रोक। ओहो, फील्डर की कोशिश बढ़िया, लाजवाब फील्डिंग, एक रन पूरा किया है और एक से ही संतुष्ट करना पड़ेगा। हालांकि इस बार टाइमिंग उतनी सटीक नहीं थी, लेकिन अपने इरादों में कामयाब होते हुए नजर आ रहे थे बल्लेबाज। इनफील्ड को क्लियर कर दिया था, लेकिन शॉर्ट थर्ड मैन के खिलाड़ी काफी सतर्क, तारीफ करनी होगी वहां पर फील्डर की जिस तरह से उन्होंने गेंद को रोका। कौन फील्डर होता? मोनिश थे वहां पर और निश्चित रूप से कुछ रन्स उन्होंने अपनी टीम के लिए बचाए। एक रन से स्कोर आगे बढ़ता हुआ सत्रह रन तीन विकेटों के नुकसान पर। अब यहां से और बीस रनों की आवश्यकता जय हिंद देवरुंग टीम को यह मुकाबला जीतने के लिए। जो भी टीम जीतेगी उस टीम के लिए एक ट्रॉफी तो पक्की हो जाएगी। और ये कमजोर गेंद है, फुल टॉस उठा के खेला है, लेकिन ज्यादा एलिवेशन प्राप्त नहीं कर पाए स्ट्रोक में। सीधे फील्डर के पास पहले बाउंस पर डीप मिड विकेट पर एक ही रन लेने का मौका बल्लेबाज ललेश के पास। स्कोर अट्ठारह रन तीन विकेटों के नुकसान पर। विकेट जरूर गिरी है, लेकिन रनों की रफ्तार ठीक ठाक कही जा सकती है। यहां से और उन्नीस रनों की आवश्यकता है, गेंदें बची है तेरह।
मैच में अभी भी काफी जान नजर आ रही है। मिड ऑफ सर्कल के अंदर एक एक्स्ट्रा कवर पर खिलाड़ी है, शॉर्ट थर्ड मैन और एक फ्लाई स्लिप। फुल टॉस इस बार हवा में गेंद और लाजवाब कैच, कवर्स में कोई गलती नहीं। सुशांत वहां पर गेंद के नीचे पहुंचे और लपक लिया उन्होंने कैच। अयूब शेख को मिलती हुई अंतिम गेंद पर सफलता। पहली गेंद पर भी विकेट अयूब को मिला था इस ओवर में और अंतिम गेंद पर भी विकेट मिला है। मात्र सात रन खर्च किया अयूब ने। शानदार ओवर की समाप्ति। हितेश छह रन बनाकर पेविलियन की राह पर, लेकिन बल्ले के बीचों बीच नहीं ले पाए। ड्राइव करना चाहते थे, इनफील्ड के ऊपर से, कवर्स के ऊपर से खेलने का प्रयास था, लेकिन बल्ला भी थोड़ा सा हाथ में घूम गया था और उस वजह से स्ट्रोक को टाइम नहीं कर पाए। अच्छा कैच, हालांकि उतना आसान कैच तो नहीं था, फील्डर को थोड़ा अपनी बाई तरफ जाना था, लेकिन बहुत बढ़िया कैच सुशांत द्वारा। कैचिंग काफी अच्छी देखने को मिल रही है। दो ओवर का खेल समाप्त हुआ, स्कोर अट्ठारह रन चार विकेटों के नुकसान पर। आज के दिन का ये अंतिम मैच, चौथे दिन का खेल आप देख रहे हैं इस समय पद्मावती कप दो हज़ार तेईस नानकर के छत्रपति शिवाजी महाराज क्रिकेट ग्राउंड से यह सीधा प्रसारण PRINCE MOVIES पर सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। मनोरंजन का ये भंडार सीधे आपके द्वार। और क्या गजब का मैच देखने को मिल रहा है। नेक टू नेक फाइट चल रही है। बचे हुए बारह गेंदों में उन्नीस रनों की आवश्यकता है देवरुंग टीम को। नए बैट्समैन आकाश सीनियर आए हैं, आकाश पाटिल। चलिए समय का ख्याल रखना है प्लीज। कासार वडवली टीम के कैप्टन नया ओवर लेकर गेंदबाज सागर तैयार होते हुए। कासार वडवली टीम की जो गेंदबाजी है उसमें भी काफी धार है और वो देखने को मिली भी है आज पूरे दिन भर। लेकिन अब जो शेष है वही तो विशेष है। बचे हुए दो ओवर्स बहुत ही महत्वपूर्ण ओवर्स। ललेश के पास strike, short fine leg, short third man, fly slip और एक कवर पॉइंट। फुलर लेंथ गेंद ऑफ स्टंप के बाहर, अंपायर पलटे हैं और वाइड का इशारा, बल्लेबाज से दूर रखने की कोशिश। देखिए अंपायर का निर्णय अंतिम रहेगा। और अब समीकरण बारह गेंदों में चाहिए अट्ठारह रन, नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन्स बनाने हैं और लगभग वही रन रेट भी चल रहा है। शुरुआत से ही हम देख रहे हैं कि अच्छी नोकझोंक चल रही है गेंद और बल्ले के बीच में, काफी उतार चढ़ाव से भरा रहा है ये मैच दोनों भी टीमों के लिए। मैच की शुरुआत में देवरुंग के गेंदबाजों का बोलबाला था, लेकिन उसके बाद अच्छी वापसी कासार वडवली के बल्लेबाजों ने करके दिखाई।
मॅच आहे ना रविवारी, रविवारी मॅच तिकडे झालं तिथं मल्लेला मल्ले चावला.
अगली गेंद दाहिने से राउंड the wicket, इस बार स्विंग एंड मिस, लंबा हिट लेने की कोशिश लेकिन कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना। इस बार गेंद लाइन के अंदर थी और सीधे निकल गई विकेट कीपर के पास। महत्वपूर्ण डॉट गेंद। समीकरण बदलता हुआ, ग्यारह गेंदों में अट्ठारह रनों की आवश्यकता है। अभी भी रनों और गेंदों के बीच में सात का फासला है और अभी भी मैदान पर हम देख रहे हैं कि हवाएं बह रही है।
पश्चिम से लेकर पूरब की दिशा में, यानी कि ऑफ साइड से लेकर ऑन साइड की तरफ दाहिने हाथ के बैट्समैन के लिए हवाएं बहती हुई, ध्वज लहराते हुए इस समय नांदकर में। इस बार सीधे बल्ले से ड्राइव किया है, वी में लॉन्ग ऑन मौजूद है, सफाई के साथ फील्ड करते हुए फील्डर। ओह, गेंदबाज ने थोड़ा सा फंबल किया था लेकिन बैकअप करने के लिए पीछे खिलाड़ी मौजूद है। एक ही रन मिलेगा यहाँ पर। दस गेंदों का खेल बचा हुआ है, सत्रह रनों की जरूरत। स्कोर हुआ है बीस रन चार विकेटों के नुकसान पर। एक एक गेंद काफी महत्वपूर्ण, एक एक रन काफी क्रूशल यहां से, और हर एक गेंद का अपना अलग मजा है इस मैच में। सागर एक बार फिर से दाहिने हाथ से राउंड the wicket. इस बार देखा परखा जाने दिया आकाश ने, सही फैसला, वाइड गेंद। और कहीं ना कहीं ये वाइड गेंदे जो है ये विलन का रोल अदा कर सकते हैं KASARVADAVALI के लिए। ये वो समय नहीं है जहां पर आप फिजूल के रन्स खर्च कर सकते हो, गलती की गुंजाइश नहीं है। एक एक रन काफी भारी पड़ सकता है। स्कोर में इजाफा हुआ है, स्कोर अब इक्कीस, इक्कीस रन चार विकेटों के नुकसान पर। दस गेंदों में सोलह रनों की जरूरत। और इस बार थोड़ी नीचे रहती हुई गेंद और टप्पा पड़ने के बाद अंदर की तरफ आई थी, स्लॉग स्वीप का प्रयास लेकिन चूक गए पूरी तरह से बैट्समैन आकाश पाटिल। अच्छी लाइन पर रखी हुई गेंद, दो डॉट गेंदे अभी तक इस ओवर में कर चुके हैं सागर, दो वाइड गेंदे भी की है, एक सिंगल आया है। नौ गेंदों में अब सोलह की जरूरत। इस बार बल्ले का बाहरी सिरा लगा है, बढ़िया फील्डिंग वहां पर। देखिए फ्लाई स्लीव की तरफ खिलाड़ी रखा है, यानी कि वो जो खिलाड़ी है वो शॉर्ट थर्ड मैन ही आप कह सकते हो, लेकिन बहुत फाइन उस खिलाड़ी को रखा गया है। दो शॉर्ट थर्ड मैन है, एक थोड़ा सा स्क्वायर है, क्योंकि कहीं ना कहीं कैप्टन लखन को पता है कि पीछे की तरफ गेंद तेजी के साथ जाती है, वहां पर एक बार निकल जाए तो फिर रोकना उसको मुश्किल होता है, इसलिए वहां पर एक नहीं दो दो खिलाड़ी तैनात किए गए हैं और उसका जरूर फायदा भी मिल रहा है। एक रन से स्कोर आगे बढ़ता हुआ बाईस रन, अब आठ गेंदों में पंद्रह रनों की जरूरत है। हैरत अंगेज क्रिकेट, बहुत ही रोमांचक मैच। इस बार हवाई फायर किया है लेकिन फील्डर है पीछे और कोई गलती नहीं अयूब शेख द्वारा। अयूब इस तरह के कैचेस ड्रॉप करते नहीं है, पिछले मैच में भी उन्होंने कमाल के कैचेस लपके थे काउ कॉर्नर की दिशा में और उनके स्टैंडर्ड के अनुसार ये बहुत ही आसान कैच था, कोई गलती नहीं की अयूब ने। आउट हो गए हैं बैट्समैन ललेश। एक और करारा झटका लगा है जय हिंद देवरुंग को। हवा में जरूर स्ट्रोक खेला गया था लेकिन ऐसे कंडीशंस में गैप में खेलना बहुत जरूरी और बल्ले के बिल्कुल बीचों बीच नहीं ले पाए थे, बल्ले के थोड़े अंदर ही लगी थी, जिस वजह से ज्यादा एलिवेशन उस स्ट्रोक में नहीं था और ना ही गेंद अंतर तय कर पाई थी। बड़ी बाउंड्री भी है इस मैदान की उस दिशा में।
सात गेंदों का खेल बाकी है, पंद्रह रनों की आवश्यकता। कम से कम एक दो बड़े शॉट्स की जरूरत है जय हिंद देवरुंग टीम को, और वो काबिलियत आकाश पाटिल में जरूर है। नए बैट्समैन दिनेश आए हैं नंबर सात पर। पहले दो मैचेस में उनको बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला था, लेकिन जब अब मौका मिला है तो बड़ी चुनौती भी सामने है। सात गेंदे पंद्रह रन। खूबसूरत गेंद, खूबसूरत गेंद, फुलर लेंथ, ऑफ स्टंप के बाहर छकाया बैट्समैन को और इसके साथ ही एक और सफल ओवर समाप्त होता हुआ। बढ़िया गेंदबाजी सागर की, जरूर दो वाइड गेंदें की उन्होंने, लेकिन अच्छी रफ्तार के साथ गेंदबाजी की और ऑफ स्टंप के करीब इस बार गेंद को रखा था। बैट्समैन ऑन साइड में उठाकर खेलना चाहते थे। तीन ओवर की समाप्ति, स्कोर बाईस रन पांच विकेटों के नुकसान पर। आखिरी ओवर में पंद्रह रनों की आवश्यकता है टॉप फाइव में पहुंचने के लिए पद्मावती चषक दो हज़ार तेईस में जय हिंद देवरुंग को। जय हिंद देवरुंग बनाम प्रिंस इलेवन KASARVADAVALI. KASARVADAVALI टीम की स्थिति थोड़ी मजबूत नजर आ रही है फिलहाल, लेकिन क्रिकेट महान अनिश्चितताओं से भरा हुआ खेल है और आकाश पाटिल जब तक क्रीज पर है तब तक उम्मीदें बरकरार है जय हिंद देवरुंग की। कठिन परिस्थितियों में कई बार अच्छी पारियां खेल चुके हैं आकाश पाटिल। हाल ही में बी आर पी एल में हमने देखा था, हालांकि वो एक अलग प्रकार का टूर्नामेंट था, फ्रेंचाइजी क्रिकेट, लेकिन वहां पर उन्होंने दो गेंदों पर जब तेरह रनों की जरूरत थी, दो छक्के लगाकर अपनी टीम को जिताया था। किस्मत ने भी थोड़ा साथ दिया था, एक वाइड गेंद गेंदबाज ने की थी, उसके बाद वो दो छक्के जड़े थे उन्होंने, यानी कि अंडर प्रेशर अच्छा खेल पेश करना जानते हैं। हालांकि इतना आसान तो होने वाला नहीं है। कासारवडवली टीम की जो गेंदबाजी है वो काफी कमाल की रही है पूरे दिन भर। आखिरी ओवर लेकर साहिल तैयार होते हुए, और साहिल भी कोई मामूली गेंदबाज नहीं है। ओवर की पहली गेंद, right arm over the wicket, full length, full length, off stump के बाहर, ये यॉर्कर लेंथ पर रखी हुई गेंद और कोई मौका नहीं मिला बैट्समैन को हाथ खोलने के लिए। उठाकर खेलने का प्रयास जरूर था, लेकिन क्या कमाल का एग्जीक्यूशन है। तेज तर्रार गेंद बिल्कुल यॉर्कर लेंथ पर, ऑफ स्टंप के काफी बाहर, चूंकि बैट्समैन भी ऑफ स्टंप के बाहर निकल गए थे, स्टंप्स की दिशा में गेंदबाजी करने का प्रयास नहीं किया गया और डॉट बॉल के साथ शुरुआत हुई है इस आखिरी ओवर की। अब पांच गेंदे और पंद्रह रनों की जरूरत। इस बार तान दिया है आसमान और आकाश पाटिल का पलटवार। पिछली तीन गेंदों से कोई रन नहीं आया था और जो रन बंदी थी उसको हटाते हुए इस समय आकाश पाटिल, लेंथ बॉल मिली, स्विंग किया ऑन साइड में, wide of deep mid wicket, बहुत ही तगड़ा प्रहार, बॉटम हैंड का गजब का इस्तेमाल। हालांकि ये ऑन the rise खेला हुआ स्ट्रोक है, आसान स्ट्रोक नहीं है, लेकिन लाजवाब सिक्सर, सही समय पर छक्का जड़ते हुए आकाश पाटिल। अब चार गेंदों में नौ रनों की आवश्यकता है। गजब का क्रिकेट, कश्मकश भरा मुकाबला कासारवडवली और देवरुंग के बीच में। मैच यदि टाई हुआ तो सुपर ओवर, और क्या सुपर ओवर के लिए समय है ये भी देखने वाली बात है। छह बज गए हैं घड़ी में, शाम के छह बज गए हैं। अयूब शेख कुछ समझाते हुए गेंदबाज साहिल को।
बिल्कुल बराबरी का संघर्ष है, मैं समझता हूं फिफ्टी फिफ्टी है ये मैच। यहां से नेक टू नेक फाइट चल रही है। साहिल एक बार फिर से हमसे दूर भागते हुए दाहिने हाथ से ओवर the wicket, और इस बार इस सिचुएशन के माहिर खिलाड़ी है। हालांकि हम देखें तो युवा खिलाड़ी है, है आकाश, लेकिन गजब के खिलाड़ी है। गलती कर बैठे वहां पर गेंदबाज, बिल्कुल स्लॉट में गेंद थी, सीधे बल्ले से इस बार प्रहार किया लॉन्ग ऑन और मिड विकेट के दरमियान से। इस बार तो बहुत दूर भेज दिया गेंद को मैदान के बाहर। लगातार दूसरा छक्का और अब तीन गेंदों पर तीन रनों की आवश्यकता है। और अब ऐसे लगता है कि थोड़ा सा पलड़ा भारी हो रहा है जय हिंद देवरुंग का। हालांकि मैच अभी भी समाप्त नहीं हुआ है, तीन गेंदों पर तीन रन भी डिफेंड किए जा सकते हैं। काबिलियत जरूर है गेंदबाज साहिल के अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं काबिलियत के अनुसार गेंदबाजी नहीं हो रही है। हालांकि पहली गेंद पर जो छक्का लगा था, जो पहला छक्का था, वो गेंद उतनी बुरी नहीं थी, वो शॉट बहुत ही उम्दा था, लेकिन उसके बाद दबाव में गलती कर बैठे। ये गेंद बिल्कुल कमजोर गेंद थी सही मायनों में देखा जाए तो, उसका भी फायदा उठाया है आकाश पाटिल ने। आज यहाँ पर हीरो बनने की तैयारी में आकाश पाटिल इनफॉर्म बल्लेबाज है। तीन गेंदे तीन रन, दिलों की धड़कनें तेज कर देने वाला मुकाबला। आज के दिन की ये दो सर्वश्रेष्ठ टीमें इस टूर्नामेंट की, जिनके बीच में ये भिड़ंत चल रही है। अगली गेंद फिर से उठाने का प्रयास, इस बार बल्ले के अंदर लगी है, गेंद जा रही है डीप में, आउटफील्ड में, वहां पर डीप मिड विकेट पर मिसफील्ड। ये समय नहीं है मिसफील्ड करने का। सिंगल को डबल में कन्वर्ट किया गया है और इसके साथ ही स्कोर्स बराबर होते हुए दोनों टीमों के। अब यहां से देवरुंग टीम मैच तो हार नहीं सकती है। यदि देवरुंग टीम को हारना है तो ये मैच सुपर ओवर में लेकर जाना होगा गेंदबाज साहिल को, वहां पर ही मौका बन सकता है KASARVADAVALI का, लेकिन यह उतना आसान काम नहीं है। दो गेंदे शेष है, एक रन की आवश्यकता है। स्कोर छत्तीस रन पांच विकेटों के नुकसान पर। अंडर प्रेशर क्या कमाल की बल्लेबाजी की है आकाश ने, दो छक्के लगा चुके हैं पंद्रह पर BATTING करते हुए। पूरी जिम्मेदारी उन्होंने अपने कंधों पर ली है। अरे वाह, बाबू शाह भी अभी तक रुके हुए हैं, मुझे लगा कि चले गए, लेकिन मैच ही इतना अच्छा है कि उनका भी जाने का मन नहीं कर रहा था और उनको भी रोक कर रखा है इस मैच ने। नजदीकी क्षेत्ररक्षक अब बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि बल्लेबाज के पड़ोसी बढ़ते हुए। दो गेंदे शेष है, एक रन मात्र बचाना है यहां पर गेंदबाज साहिल को। कैचिंग पोजीशन में short mid wicket, short cover में खिलाड़ी है, पॉइंट को भी काफी अंदर लाया गया है, शॉर्ट पॉइंट पर खिलाड़ी है, एक स्लिप की दिशा में खिलाड़ी नजर आता हुआ, एक लेग स्लिप भी नजर आ रही है और किसी भी हाल में ये सिंगल बचाना है यदि KASARVADAVALI टीम को इस मैच को सुपर ओवर में लेकर जाना है तो।
कुछ मिडफील्डर्स भी नजर आ रहे हैं, डीप मिड विकेट के खिलाड़ी जो है वो सर्कल और बाउंड्री के बीच में खड़े हैं। अगली गेंद शॉर्ट ऑफ लेंथ पुल किया है। Team Jai Hind Devrung and hard luck tough luck team Prince eleven Kasarvadavali. गजब का प्रदर्शन और इस मैच के हीरो है आकाश पाटिल सीनियर। लाजवाब बल्लेबाजी, आखिरी ओवर में पंद्रह रनों की आवश्यकता थी और जिस तरह की कंडीशंस थी यहां पर निश्चित रूप से बहुत मुश्किल काम था, लेकिन दबाव की स्थिति में बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी। जितना ज्यादा दबाव उतना अच्छा खेलते हैं आकाश पाटिल, ये एक बार फिर से उन्होंने साबित कर दिया है। जितनी तूफानी नदी उतनी श्रेष्ठ तैराकी यहां पर देखने को मिली है आकाश की।
हा, एकोणीस रन मारल्यात ना ललेशने, दोन रन देऊन दोन विकेट घेतले.
और इस मैच के मैन ऑफ the match खिलाड़ी भी है आकाश।
हो, एक ओव्हर टाकली, सात रन दिल्यात, एक विकेट.
अच्छी गेंदबाजी भी की थी उन्होंने पावर प्ले में, सात रन देकर एक विकेट। हालांकि ललेश का योगदान भी गेंदबाजी में उम्दा था, दो रन देकर दो विकेट्स, लेकिन कंडीशंस को देखते हुए जिस तरह की बल्लेबाजी की है आकाश ने दबाव की स्थिति में, उसको देखते हुए उनको मैन ऑफ the match घोषित किया गया है। ऑलराउंड प्रदर्शन है, सात रन देकर एक विकेट और उन्नीस रनों की नाबाद पारी।